नमस्कार भही अपने अपना पंचे देखे रहने हैं विराट के बगेली बुलेटिन पूजा के साथ खबर रीवा से जहां केंद्री जेल माही चार दिवारन के भीतरे नसे के खेब फेकर के संसरी खेज मामला सामनियाबा है अपने पताय देखे के सडख से नसा के सीसी जेल के भीतरे फेक के कैदिन तब पहुँचाए जाला ही वै ही चुलुक श Aha मतनात जील प्रहारी के साथ है कैद्यू मगन हमा अतने नहीं बल्कि कैदिन से मुलागात करेवाले लोगन से प्रहारी पैसा के मान करए लाहं जोने के भी ओब जंके वाइरल हो हुआ हम लोगों के दारा इसके बाउंडरी के चारों तरफ सुरक्षागार लगाई जाती है तुकि यह दिन का मामला है और दिन के मामले में आम जनता का रोट खुला रहता है इस कारण उसमें होती है कई यह काफी गंभीर समस्चा है हमारे जेल के लिए हम लगातार इससे प प्रभारी के माध्यम से प्रधानी कारवाई कराने के लिए बुलेटन के अगले खबर माहीं अगरवाल दमपती के साथ धाई करोड रूपिया के ठगी करेवाले आरोपी का पुलिस अब गिरफतार करी नहीं है अपना के बताई देए कि पेड़े सी में अगरवाल सहर के च पूछ ताज कर लाई वर आई सुनाई थे मामले माँ पुलिस का खुलासा करें इस यह एक र्यादी आई सिमागरवाल वह ने सिकायट के अम यह थाने में कि मुझे मेरे परिवार जैना से कुछ लोग है जनोंने मेरे पती मेरे भाई की मज़त करने के नाम पर से थाई के र पुलिस के दो आरूपियों को पकड़ा गया इसमें एक फरीद है जो अब्राव यूपी का रहने वाला और एक अजय सिंग है जो सुल्तानपूर का रहने वाला है इन दो लोग पकड़के पुलिस के दोआरा उच्छा में लेकर इसे पोस्ताच की गयो और इनके खाते से कर रूप में 19 लाग रूपे और एक हंडा सिटी का रूप अंदर लाग के वजबत की गई है बुलेटन के अगले खबर अत्रयला थाना चेतर से रही जहां बैलिया घाटी माही ट्रक चालक के साथ दूट के घटना भाई बै बतावा जाला है कि ट्रक चालक सतना जिला के सिध अला कुत्तर प्रदेश कई जात रहे हैं जोने का ही बॉलिया घाटी मा रोकी के गालेग लाउच कही के उनके साथ मार पीट करीन और नगदी और मुबाईल लाई के बदमास चंपत वही के वहें पोलिस पीडित के सिकायत पर अग्जात बदमासन के खिलाप मामला का अग्जात बदमासन के खिलाप मामला का दर्ज कई के पुलिस चान भीन कही रही है मुलेटन के अगली खबर जवा थाना के टिकाई गाउं से रही जहां पारिवारिक में बाद के चलते युवक अपने पत्नी के गलागोट के हत्या कही दिहीं मुलेटन के अगली खबर माही निसंतान महिलां का तेर खुस खबरी हब अपने का बताई देई के रिवा माही स्याम साह मेडिकल कालेज मा आई वी अफ सेंटर खुले जाए के अनुमती मिल चुकी हब इसा मन्द माही स्याम सार्व मेडिकल कालेज के डीन मनोज इंदूलकर बताएं कि स्याम सार्व मेडिकल कालेज माही आईवेफ सेंटर खुल जाए के बाद यरीवा खातिर बड़ी उपलब्धी होई अब आज उनमाही लाएं बच्चन के हसास से बंची थाई और उपाहर जा गाइनी भागे इसमें हम लोगों ने स्टार्ट किया जाना है शार्षन से हमको दिशा निर्देश प्राप्त हो गएंगे और बजट भी कुछी समय बद प्राप्त हो जाएगा इसी आशा हम करते हैंगे तो इसमें हम लोग गाइनी में एक अलग से हम जगह एर मार्क की चि सब्सक्राइब करें तो अभी यह सब प्रचलन में कुछी समय प्रच्चात हम लोग भी आईवीएप में सक्षम हो जाएंगे और हमारे यहां पर यह कार यह अच्छे से गाइनी विभाग करेगा यह रोशनी क्लीनिक करके डिस्टिक हॉस्पिटल में इसका संचालन होता है तक तक कि लाने दे इसाजत देखत रहे हमारे बेनी के बगेली समाचार नमस्कार